Now students, अब एक और बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक और नेचुरली अकरिंग टॉपिक है SEO में, उसको हम लोग बोलते हैं डुप्लीकेट कंटेंट। डुप्लीकेट कंटेंट से मुराद ही होती है कि एक वेबसाइट है लेकिन उसी वेबसाइट को एक्सेस करने के एक से ज़्यादा तरीके हैं। अब आप लोग लाजमी तौर पर थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे कि अगर वेबसाइट एक है तो उसको एक्सेस करने के तरीके एक से ज़्यादा कैसे हो गए। ये हम लोग अभी आगे जाके अभी थोड़ी देर बाद देखते हैं। लेकिन at the end of the day essentially मैं एक वेबसाइट को एक से ज़्यादा तरीके से एक्सेस कर सकता हूं। इससे मुराद है कि अगर मैं कर सकता हूं तो सर्च इंजन भी कर सकता है। यानी हमें यूआरएल जो है, जो हम ब्राउज़र में लिखते हैं, वो मल्टीपल पता होने चाहिए तो हम एक्सेस कर सकते हैं। या मज़े की बात ये नहीं है कि वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं एक से ज़्यादा मर्तबा के नहीं। यहाँ जो ज़्यादा डिस्कशन वाली बात है वो ये है, सेम पेज को, एक पेज को हम एक से ज़्यादा तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। यानी एक यूआरएल वन है, उसको जब मैं लिखूंगा तो मुझे सेम पेज नज़र आएगा, एक यूआरएल टू है वो लिखूंगा तो मुझे सेम पेज नज़र आएगा, एंड सो ऑन। तो ये बात अब सर्च इंजन के लिए भी आ, थोड़ी सी गड़बड़ वाली है, यानी कंटेंट भी सेम है, यूआरएल डिफरेंट है, लेकिन मुझे हर मरतबा चीज़ सेम नज़र आती है, मैं जिस भी रास्ते से आता हूं। तो अब और, और ये बड़ा कॉमन फिनोमेना है, यानी around as we speak today ना, अगर 100 वेबसाइट्स का कंटेंट है ना, तो अराउंड 29% जो वेबसाइट्स का कंटेंट है ना वो डुप्लीकेट होता है। यानी अगर मिलियंस ऑफ, ऑफ, ऑफ वेबसाइट है ना, तो कतन ऐसा नहीं है कि तमाम वेबसाइट में लिखा हुआ हर वर्ड ही यूनिक है, ऐसा कतन नहीं होता। यानी डुप्लीकेट जो कंटेंट है वो अनइंटेंशनल भी हो सकता है, यानी हो सकता है कि जानबूझ के ना लिखा हो, लेकिन डुप्लीकेट कंटेंट से बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। अब अगर हम इसको टेक्निकली देखें तो गूगल इसको पेनल्टी यानी इसको नेगेटिव मार्किंग नहीं करता, लेकिन इसका इंपैक्ट पेज रैंक पे होता है। जब मैं ये कह रहा हूं ना कि नेगेटिव मार्किंग नहीं करता, तो इससे मुराद है कि टेक्निकली गूगल इसके ऊपर कोई बैन या कोई या कोई पेनल्टी चार्ज नहीं करता, लेकिन it's not a good practice. Reason कि जो सर्च इंजन है आ, वो खुद कंफ्यूज हो गया है कि अगर चार यू आर चार यू आर एल लिख रहे हैं और वेब पेज अगर एक ही नजर आ रहा है तो like human like search engine वो खुद कंफ्यूज हो जाएगा कि कौन सा वाला, यानी कौन सा वर्जन जो वेबसाइट का है या यू आर एल का है वो वो सही है। सही से मुराद है कि which one is the latest one, which one is the updated version. यानी हमने ये डिस्कस किया था, बहुत हम बहुत दफ़ा कर चुके हैं कि जो क्रॉलर्स हैं वो कंटेंट को इंडेक्स करता है, कंटेंट को मेटा टैग को पढ़ के इंडेक्स करता है। तो अगर चार इंडेक्सेस मौजूद हैं या चार कंटेंट मौजूद हैं यू आर एल के ऊपर, मैंने चार डिफरेंट यू आर एल लिखे and I am ending at the same content, यानी यू आर एल डिफरेंट है, जो दिखा रहे हैं हम लोग क्लाइंट को वो सेम है, तो चारों में से किसको इंडेक्स करना है? क्योंकि एक यू आर एल के अगेंस्ट इंडेक्स एक ही हो सकता है। ऐसा कतई नहीं हो सकता कि मैं दराज डॉट पी के लिखूं तो जो गूगल है या जो क्रॉलर है वो डिफरेंट, यानी एक से ज्यादा मर्तबा एक से ज्यादा इंडेक्स क्रिएट कर दे, ऐसा नहीं होता। तो इंडेक्स एक यू आर एल पे एक ही होता है। यानी आसान लफ्जों में जो क्रॉलर है अगर वो दराज डॉट पी के पे गया है तो दराज डॉट पी के के अगेंस्ट जो भी लिखना है मैंने कंटेंट, वो एक ही एंट्री होगी, क्योंकि हमें यह पता है कि कंटेंट यू आर एल 1 2 3 का डिफरेंट है। ऐसा नहीं हो सकता। सो, ये हमारी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। Now look at this thing कि चार पेज हैं आपके पास। अब चार पेज के ऊपर आप देखें कि जो कंटेंट है वो मोर और लेस सेम ही है कि once upon a time there was a dog around frog from the dog said and so on. Now look at the left picture कि गूगल ये कह रहा है कि कंटेंट सेम है तो मैं चार पेजेस को तो इंडेक्स नहीं करने लगा। You have to tell me कि इन चारों में से ओरिजिनल कौन सा है या इन चारों में से अपडेटेड वर्जन कौन सा है, क्योंकि डुप्लीकेट कंटेंट से मुराद ही होती है कि आपके पास चार पेज ऐसे आ गए हैं जहां जो सेम कंटेंट दिखा रहे हैं। यानी अगर अगर हम इसको थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करें, हम गूगल को थोड़ा फेक आउट करने की कोशिश भी कर रहे हैं, यानी अपनी वेबसाइट की रेटिंग बढ़ाने के लिए हम ये चाह रहे हैं कि गूगल हमारी ही जब कोई पर्टिकुलर कीवर्ड सर्च हो तो हमारी वेबसाइट पे चार मरतबा आए। This is faking out. तो डुप्लीकेट कंटेंट नहीं होना चाहिए। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमारी ये हुई कि गूगल फाइंड इट डिफिकल्ट कि अगर एक यू आर एल के अगेंस्ट सेम कंटेंट के चार पेजेस हैं तो इन चारों में से फाइनल वर्जन कौन सा है, अपडेटेड वर्जन कौन सा है, और किसको वो फाइनल कंसिडर करके अपने पास इंडेक्स क्रिएट करे। तो वी यानी मैं एज अ साइट ओनर मुझे ये फाइनल करना है कि कौन सा वाला वर्जन चार में से ओरिजिनल है और कौन सा वाला वर्जन मास्टर कॉपी है। Master copy mean updated version है, क्योंकि अपडेटेड वर्जन को ही गूगल ने जाके इंडेक्स करना है। और इस मसले को बोलते हैं Canonical हैंडलिंग, इसको बोलते हैं Canonical कि डुप्लीकेट कंटेंट है। तो ये हमारी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है ऑफ द कैनोनिकल्स।